Hello everyone, welcome to another video. In this video, we are going to learn some daily used English sentences जिसे सीख कर आप day to day life में आसानी से English बोलना शुरू कर पाएंगे. आज का हमारा first sentence है, मुझसे बात करो, talk to me. Talk to me. मुझसे बात करो, talk to me. आपको क्या हुआ? What happened to you? What happened to you? आपको क्या हुआ? What happened to you? तुम उदास क्यों हो? Why are you upset? तुम उदास क्यों हो? Why are you upset? सब ठीक हो जाएगा. Everything will be fine. Everything will be fine. सब ठीक हो जाएगा. Everything will be fine. ये बहुत कीम्ती है. It is very expensive. Expensive का मतलब होता है कीम्ती. ये बहुत कीम्ती है. It is very expensive. समझने की कोशिश करो. Try to understand. Try to understand. समझने की कोशिश करो. Try to understand. मुझे सब कुछ बताओ. Tell me everything. Tell me everything. मुझे सब कुछ बताओ. Tell me everything. मेरी तबियद ठीक नहीं है. अगर आपको बोलना हो कि मेरी तबियद ठीक नहीं है. इंगलिश्व बोलेंगे I don't feel well. I don't feel well. मेरी तबियद ठीक नहीं है. I don't feel well. क्या आप मुझे से नाराज हो? Are you angry with me? क्या आप मुझे से नाराज हो? Are you angry with me? आप जवाब क्यूं नहीं देते? Why don't you answer? Why don't you answer? आप जवाब क्यूं नहीं देते? Why don't you answer? अगले सेंटेंस है. आप कब आओगे? When will you come? आप कब आओगे? When will you come? आप क्या धूं रहे हो? अगर आपको किसी से पूछना हो कि आप क्या धूं रहे हो? इंगलिश में पूछेंगे. What are you looking for? What are you looking for? आप क्या धूं रहे हो? What are you looking for? आप चुप क्यों हो? Why are you silent? आप चुप क्यों हो? Why are you silent? मुझे ठन लग रहे है. I am feeling cold. I am feeling cold. मुझे ठन लग रहे है. I am feeling cold. अगले सेंटेंस है. वो तुम्हें बुला रहा है. अगर आपको किसी को बताना है कि कोई उन्हें बुला रहे हैं, तो आप English में बोलेंगे He is calling you वो तुम्हें बुला रहा है He is calling you आपके कितने दोस्त हैं अगर आपको किसे से पूछना है कि आपके कितने दोस्त हैं English में पूछेंगे How many friends do you have? How many friends do you have? आपके कितने दोस्त हैं? How many friends do you have? मेरा एक ही दोस्त है अगर आपको बताना हो कि मेरा एक ही दोस्त है इंग्लिश में बोलेंगे I have only one friend I have only one friend मेरा एक ही दोस्त है I have only one friend तुम बहुत मजाकिया हो You are so funny You are so funny तुम बहुत मजाकिया हो You are so funny तुमने मुझे हसा दिया You made me laugh You made me laugh आज रात आप क्या कर रहे हो अगर आपको किसी से पूछना हो कि आज रात आप क्या कर रहे हो इंग्लिश में पूछेंगे What are you doing tonight? आज रात आप क्या कर रहे हो What are you doing tonight? कि आप मेरे लिए समय निकाल सकते हो Can you make time for me? कि आप मेरे लिए समय निकाल सकते हो मैं आपसे मिलना चाहता हूं किया मैं वजह जान सकता हूं मुझे गलत मत समझो अगर आपको किसी को बताना है کہ मुझे गलत मत समझो English में बोलेंगे Don't get me wrong Don't get me wrong मुझे गलत मत समझो Don't get me wrong उसके चक्कर में मत पड़ो Don't get involved with him मुझे शर्मिन्दा मत करो Don't embarrass me Don't embarrass me मुझे शर्मिन्दा मत करो Don't embarrass me जादा मत बोलो Don't speak too much मैंने कभी तुमसे ये उमीद नहीं की I never expected this from you मैंने कभी तुमसे ये उमीद नहीं की I never expected this from you मेरे पीट पीछे बात मत करो अगर आपको किसे को बोलना हो कि मेरे पीट पीछे बात मत करो English में बोलेंगे Don't talk behind my back Don't talk behind my back मेरे पीट पीछे बात मत करो Don't talk behind my back तुमने क्या कहा? What did you say? आपको कुछ करना होगा You have to do something मुझे क्या करना होगा What will I have to do? कुछ चीजे हमारे बस में नहीं होती ये लाइन हम हमेशा सुनते हैं कि कुछ चीजे हमारे बस में नहीं होती Nothing is better than this चोटी-चोटी बात पर नाराज नहीं होते अगर आपको किसी को बोलना हो कि चोटी-चोटी बात पर नाराज नहीं होते Englishman बोलेंगे Don't get upset over little things Don't get upset over little things क्या आप मेरी बात सुन रहे हो? Are you listening to me? क्या आप मेरी बात सुन रहे हो? Are you listening to me? अगले सेंटेंस है आपका जनम दिन कब है अगर आपको किसी से उनका जनम दिन की डेट पूछना है पूछना है कि आपका जनम दिन कब है इंगलिश में पूछेंगे आपका जनम दिन कब है आपकी शादी कब हुई अगर आपको किसी से पूछना है कि आपकी शादी कब हुई इंगलिश में पूछेंगे आपकी शादी कब हुई क्या मैं कुछ बोल सकता हूँ क्या मैं कुछ बोल सकता हूँ क्या मैं कुछ पूछ सकता हूँ आज का मतलब होता है पूछना और इस्पीक का मतलब होता है बोलना क्या मैं कुछ पूछ सकता हूँ क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं मैं इसे हमेशा याद रखूँगा आज का दिन कैसा रहा? अगर आपको किसी से पूछना है कि आज का दिन कैसा रहा? मुझे आपसे बात करनी है मुझे आपसे बात करनी है तुम परिशान लग रहे हो मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूँ मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूँ वो मेरा करीबी दोस्त है क्या मामला है? अगर आपको बोलना हो कि चाय ठंडी हो रही है इंग्लिश में बोलेंगे टी इस गेटिंग कोल्ड टी इस गेटिंग कोल्ड तो फ्रेंड्स आज की ग्लास में बस इतना ही आई होप कि आपको समझ आया हो आपने कुछ नया सीखा हो अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करें इसी तरह असानी से इंग्लिश सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और कॉमेंट करके बताएं तुम एक अच्छे इंसान हो तुम एक अच्छे इंसान हो अगर आपको ये किसी को बोलना है तो आप इंग्लिश में कैसे बोलेंगे थांक्यू पो वाचिंग